Hello hey guys, welcome back. हमने लास्ट जो क्वेश्चन किया था वो it was related Middle East, ये गोलन हाइट्स वाला हमने क्वेश्चन देखा। इसमें हमने पूरा का पूरा जो मैप है उसके बारे में बात की थी। अभी हम जो 2015 का आपको पता है previous year questions में हम मैप हो गया, रिवर्स हो गई, Species हो गई, है ना, कुछ कंट्रीज होगी, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो हम डिस्कस कर रहे हैं। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो जो थर्टी सिक्स्थ यहाँ पर हमारा क्वेश्चन बन रहा है उसके बारे में बात करेंगे। This is related to Godavari. इसको सॉल्व करने से पहले हम गोदावरी के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं ताकि आपको इसको देखना और इसको बेसिकली याद रखना और बेसिकली आपको ये पता चल जाए कि गोदावरी कहाँ से राइज हो रही है, कहाँ पे जा रही है, उसकी कौन सी ट्रिब्यूटरीज है, कौन सी ट्रिब्यूटरीज नहीं है। तो अगर आप यहाँ पर देखोगे ये गोदावरी का ओरिजिन पॉइंट है और ये जो ओरिजिनल पॉइंट है उसको हम क्या बोलते हैं, त्रिंबकेश्वर, ठीक है। तो ओरिजिन पॉइंट क्या हो गया, त्रिंबकेश्वर हो गया। ये कहाँ पर है, नासिक में है और महाराष्ट्र में। लेकिन गोदावरी यहाँ से राइज होते हुए यहाँ से जाते हुए अगर हम यहाँ पर बात करें तो बे ऑफ बंगाल में जाती है, ठीक है जी, बे ऑफ बंगाल में ड्रेन हो जाती है। आपने ये चीज़ के बारे में ध्यान रखना है। अगर थोड़ी सी और इंफॉर्मेशन की हम बात करें तो गोदावरी जो है it is related to Kumbh Mela. Godavari को दक्षिण गंगा भी बोला जाता है। लेकिन अगर आपसे कोई ये क्वेश्चन पूछे कि कुंभ मेला और कहाँ पे लगता है तो आपने ध्यान में रखना है शिप्रा रिवर के ऊपर, शिप्रा रिवर, ठीक है, उज्जैन मध्य प्रदेश, देन गंगा हरिद्वार और प्रयाग। प्रयाग का मतलब क्या है, तीन रिवर्स का कन्फ्लुएंस। कौन कौन सी तीन rivers, number one Yamuna, number two Ganga और नंबर थ्री सरस्वती। ये तीनों रिवर्स जहां पे मिलती हैं उसको हम प्रयाग बोलते हैं। और आपने ध्यान रखना है ये जो प्रयाग है यहाँ पर भी जो कुंभ मेला है हमें देखने को मिलता है। अगर हम यहाँ पर बात करें कि जो गोदावरी का बेसिन है वो कहाँ कहाँ पर एक्सटेंड है, कौन कौन सी स्टेट के अंदर, तो बेसिन का मतलब क्या होता है, ये ये पूरा का पूरा जो चीज़ है इसको हम बेसिन बोल देते हैं। तो बेसिन आपको देखने को मिलेगा, जैसे हमने बात की महाराष्ट्र से राइज होते हुए आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, ओडिशा। लेकिन कुछ के जो पार्ट्स है वो इन स्टेट्स के भी कवर करता है। किस किस कवर, किस किस स्टेट के, मध्य प्रदेश हो गया, कर्नाटका और यूटी ऑफ पुडुचेरी। लेकिन इससे इससे बाद में हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, लेकिन पहले देख लें कि जो गोदावरी है उसकी कौन कौन सी ट्रिब्यूटरीज हमें देखने को मिलती हैं। तो गाइज ये जो ट्रिब्यूटरी है सबसे पहले हमें देखने को मिलती है दुधुना, देन पूर्णा जो रिवर है, जो पूर्णा ट्रिब्यूटरी है वो हमें देखने को मिलती है। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो ये एक रिवर यहाँ से जा रही है पेनगंगा, ठीक है, लेकिन पेनगंगा में कौन सी रिवर यहाँ पर मैच करती है, वार्धा। वार्धा के बाद में यहाँ आपको यहाँ पर पेनगंगा के बीच में रिवर मिलती हुई दिखाई देगी। मतलब वेनगंगा और वार्धा ही सब ट्रिब्यूटरी है ना, सब ट्रिब्यूटरी हम बोल सकते हैं। तो यहाँ पर आपको वेनगंगा और पेनगंगा जब दोनों यहाँ पर मिल जाती हैं, इस पॉइंट के बाद में ये जो रिवर है इसको हम क्या बोलते हैं, प्राणहिता। प्रणहिता तो हम क्या बोलेंगे, दुधना, पूर्णा और प्रणहिता, दुधुना, पूर्णा और प्रणहिता। उसके बाद में हमें एक और ट्रिब्यूटरी यहां पर जाती हुई दिखाई देगी, इसका नाम क्या है, इंद्रावती।
और एक और ट्रिब्यूटरी हमें जाती हुई दिखाई देती है जिसका नाम है सबरी। और ये क्या है, सिलेरू, सिलेरू है ना, सिलेरू जो है बेसिकली यहां से जाती है। अब हम और भी चीजों के बारे में अगर ध्यान दें तो ये जो ट्रिब्यूटरी है बेसिकली अगर हम बात करें राइट बैंक जो ट्रिब्यूटरी है इसका नाम क्या है, धरना। देन एक दूसरी जो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी आती है वो क्या है, मूला, देन मंजरा और देन मनेर। तो आप ध्यान में रखिए डी एम क्यूब है ना, डी एम क्यूब। तो यहाँ पर मूला, मंजरा और मानेर। देखिए मैं एक और जो चीज़ यहाँ पर बता दूं, जो मंजरा है यहाँ पर आपको दिखाई देगा कौन सा सागर, निजाम सागर जो है यहाँ पर आपको दिखाई दे सकता है। This is all about the Godavari. I hope आपको ये जो चीज़ है वो समझ में आ गई होएगी। यहाँ पर क्या है, दुदुना पूर्णा, ठीक है, दुदुना हो गया, पूर्णा हो गया, प्राणहिता हो गया, इंद्रावती, सबरी और सिलेरू। ये चीज आपने ध्यान में रखनी है गोदावरी के बारे में। गोदावरी का बेसिन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी आप ध्यान में रखोगे। Now let's solve the question. Consider the following rivers, Vamsadhara, Vamsadhara, Indravati, Pranahita, Pennar, है ना, पेनार। पेनार इटसेल्फ एक बड़ी छोटी सी रिवर है, तो अगर फोर्थ नंबर हम डिलीट कर दें यहां से तो हमें ये पता है इंद्रावती और प्रणहिता जो है वो ट्रिब्यूटरी है किस चीज की, गोदावरी की। तो Vamsadhara is also not tributary of Godavari. Answer will be D, which means two and three will be the correct answer. ठीक है, दो और तीन जो है वो करेक्ट आंसर होएगा। कौन कौन सा, इंद्रावती और प्रणहिता, जैसे हमने यहां पर देखा this is Indravati and this is Pranahita. I hope ये जो चीज आपको क्लियर होगी होएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें देखने को मिलता है 52 क्वेश्चन, जिसमें वो उन्होंने पूछा है ऐसा कौन सा नेशनल पार्क है जहां पर क्लाइमेट वेरी करता है ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल, टेम्परेट और आर्टिक। देखिए जो कंचनजंगा या फिर खंगशेनजोंगा जो नेशनल पार्क है, कंचनजंगा जो नेशनल पार्क है ये सिक्किम के अंदर है और सिक्किम के अंदर हमें बेसिकली आपको ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल वाला जो एलिमेंट है वो नहीं देखने को मिलेगा, इस वजह से ये जो चीज़ है वो गलत हो जाएगी। नंदा देवी नेशनल पार्क उत्तराखंड के अंदर है, यहाँ पर भी ये चारों के चारों वेरिएशन हमें नहीं देखने को मिलते क्योंकि ट्रॉपिकल हमें वहां पर देखने को मिलता है जहां पर हाई रेनफॉल हमें देखने को मिलती है। Now Neora Valley National Park, this is also not under these, under these four climate zones, और इसका असली जो आंसर है, जो आंसर होएगा वो क्या होएगा, नामदाफा नेशनल पार्क। देखिए ये तो हो गया हमारा क्वेश्चन और इसके बारे में आंसर, लेकिन और चीज के बारे में अगर हम यहाँ पर जानकारी लें तो जो चीज आपने ध्यान में रखनी है, पहली चीज जो कंचनजंगा नेशनल पार्क है वो सिक्किम के अंदर है, ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और ये अंडर मिक्स कैटेगरी के आता है। इसमें क्या है, मिक्स कैटेगरी का मतलब क्या है, नेचुरल और कल्चरल। नंबर टू अगर हम यहां पर देखेंगे तो ये क्या है, नंदा देवी नेशनल पार्क उत्तराखंड के अंदर है, ये भी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। वैली ऑफ फ्लावर जो है इसकी एक मेजर अट्रैक्शन आपको दिखाई देगी।
Number three Neora valley national park जो कहां पर है, वेस्ट बंगाल में। यहां पर जो इंपॉर्टेंट Species है, देखिए पांडा, पांडा अगर मैं आपको बता दूं, पांडा दो तरह का आपको दिखाई देगा। एक तो जाइंट पांडा, जाइंट पांडा कौन सा होता है, वही वो टेडी बियर वाला है ना, व्हाइट ब्लैक वाला। और एक दूसरा क्या होता है, रेड पांडा। जो जाइंट पांडा है आपने ध्यान में रखना है, जाइंट पांडा इज वल्नरेबल, ठीक है। यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा जाइंट पांडा क्या है, वल्नरेबल है। और जो रेड पांडा है वो आपको दिखाई देगा क्या है, इंडेंजर्ड आपको देखने को मिलेगा। I hope ये जो चीज आपको क्लियर होगी होएगी। नाउ अगर हम यहां पर बात करें नामदाफा नेशनल पार्क की, ये वाली जो चीज है नामदाफा नेशनल पार्क, तो ये फोर्थ लार्जेस्ट नेशनल पार्क है आफ्टर हेमीज। हेमीज कहां पे है, लद्दाख के अंदर, I hope आपको ये पता है। डेजर्ट नेशनल पार्क कहां पे, राजस्थान। नंबर टू में सबसे बड़ा जो नेशनल पार्क है। नंबर थ्री सबसे बड़ा नेशनल पार्क हमारी कंट्री में कौन सा है, गंगोत्री नेशनल पार्क, जो कहां पर है, उत्तराखंड के अंदर। इसकी मेजर अट्रैक्शन क्या है नामदाफा नेशनल पार्क की, यहां पर आपको एक नामदाफा फ्लाइंग स्क्विरल देखने को मिलेगी, जो क्या है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। और मैं आपको बता दूं ये सिर्फ और सिर्फ यहीं पे देखने को मिलती है, तो ये साथ के साथ में क्या होगी, इंडेमिक होगी, है ना। दूसरा यहां पर आपको जानवर दिखाई देगा होलोक गिबन, ये ओनली एप है इंडिया का। ये दो तरह का होता है, वेस्टर्न और ईस्टर्न। वेस्टर्न जो है वो इंडेंजर्ड है, उसकी जो स्टेटस है, जो ईस्टर्न होलॉक गिबन है वो क्या है, वल्नरेबल है। I hope ये जो चीज है आपको क्लियर होगी होएगी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है हमारा बेसिकली वो क्या है, सिक्सटी नाइन्थ क्वेश्चन। ये हमें दिखाया जा रहा है roots of living bridges into robust bridges across the streams, ठीक है। लोकल पीपल जो हैं वो जो रूट्स हैं लिविंग ट्रीज की, उसको जोड़ के एक ब्रिज बना लेते हैं। ये ब्रिज कहां पर आपको देखने को मिलेगा, ये आपको रजे मेघालय में देखने को मिलेगा। लेकिन इसके साथ में हमने और क्या समझना है, अब now we will basically यहां पर डिस्कस करेंगे, हम क्या डिस्कस करेंगे, कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे। देखिए होता क्या है, जहां पर हाई रेनफॉल होएगी और हाई टेम्परेचर आपको देखने को मिलेगा, हाई रेनफॉल और हाई टेम्परेचर जहां पर आपको देखने को मिलेगा, हाई रेनफॉल और हाई टेम्परेचर वाली जगह पे जो ट्रीज हैं बेसिकली आपको उनकी जो रूट्स हैं, उनकी जो रूट्स हैं वो आपको दिखाई देंगी कौन सी, यहां पर आपको रूट्स इन ट्रीज की दिखाई देंगी बटरस रूट्स। बटरस रूट्स का मतलब क्या है, ये ट्रीज बहुत ही ज्यादा हैवी हो जाते हैं। It is kind of like this kind of tree, canopy वाले ट्री आपको यहां पर दिखाई देंगे, कैनोपी वाले, ठीक है। और ये बटरस रूट्स आपको दिखाई देंगी, बटरस रूट्स हैं। और जो because of the high temperature और हाई रेनफॉल जो सॉइल है उसमें इतने ज्यादा आपको न्यूट्रिएंट्स देखने को नहीं मिलते, इसी वजह से जो ट्रीज की रूट्स हैं वो कुछ इस तरह से निकलती हुई आपको बेसिकली दिखाई देने लग जाएंगी। तो ये जो इस तरह की रूट्स है, लिविंग, लिविंग बेसिकली हम क्या बोलते हैं इसको, लिविंग ट्री की रूट्स है। इसको जो लोग हैं वो खुद ही ऐसे टाई करना स्टार्ट कर देते हैं और टाई करने के बाद में ये क्या बन जाता है, it's a kind of living root bridge, living root bridge, ठीक है। आई होप ये जो चीज़ है आपको समझ में आ गई होगी। और जो चीज़ आपने ध्यान में रखनी है, एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया। अगर हम बात करें कैनोपी बनती है तो तीसरा पॉइंट यहां पर आपको ये भी दिखाई देगा, जो नीचे अंडर ग्रोथ होती है, अंडर ग्रोथ होएगी लेस, अंडर ग्रोथ लेस होने की वजह से नंबर वन चीज यहां पर क्या होएगी, यहां पर जो रेप्टाइल्स हैं वो आपको बहुत ज्यादा दिखाई देंगे। नंबर फोर, बहुत ज्यादा स्पीशीज जो है आपको यहां पर दिखाई देंगी। रीजन क्या है स्पीशीज के ज्यादा होने का, क्योंकि ये जो इक्वेटोरियल या, तरह का जो रेन फॉरेस्ट होता है, बेसिकली ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जिसको हम बोल रहे हैं, इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट होता है जहां पर बहुत ज्यादा बारिश होती है और टेम्परेचर भी हाई होता है, वहां पर इतना उनके पास में लिमिट होती है कि वो बहुत ज्यादा स्पीशीज को वहां पे सपोर्ट कर पाए। नंबर फाइव, यहां पर आपको रेप्टाइल्स के साथ में, और यहीं पे लिख रहा हूं मैं, क्या देखने को मिलेंगे, जैसे मंकीज हो गए, क्यों ट्रीज बहुत ज्यादा है, है ना। एपीफाइट्स यहां पर आपको देखने को मिलेंगे, एपीफाइट्स यहां पर आपको देखने को मतलब बेल, बेल काइंड ऑफ चीज यहां पर इस तरह से चढ़ती हुई आपको नजर आएगी, ठीक है। मतलब ट्रीज के ऊपर ही जो बेल सी है वो एक आपको यहां पर दिखाई दे जाएगी। इस तरह की जो कंडीशन है वो आपको दिखाई देगी, और जिस वजह से इसका जो आंसर है बेसिकली क्या बनता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, मेघालय आंसर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। I hope ये जो चीज है आपको समझ में आ गई होगी। मेघालय एक ऐसा रीजन है जहां पर साउथ वेस्ट मानसून जो है वो सीधा जाकर अटैक करती है, और because जो यहाँ पर बेसिकली माउंटेन्स हैं वो कोन शेप के माउंटेन्स हैं, जिसकी वजह से जो क्लाउड्स है वहां पर जाकर फंस जाते हैं, जिसकी वजह से वहीं पे बारिश करना स्टार्ट कर देते हैं। तो कुछ रीजन जो है मेघालय का बहुत ही ज्यादा बारिश को रिसीव करता है। I hope ये चीज आपको क्लियर होगी होगी। ओके, नाउ नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो हम उसके बारे में बात करेंगे। यहां पर क्वेश्चन हमारे पास में क्या है, basically they wanted to ask कि ऐसा कौन सी जगह है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेट, ऐसी आपने यहां पर बतानी है जहां पर ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट जो है वो हमें देखने को मिल सकता है। पहली चीज यहां पर उन्होंने बोला, जो पूछ रहे हैं, ये देखिए ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट यहाँ पे हमारे से पूछा है। तो अगर हम ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट की बात करें तो पहला उन्होंने बताया अरुणाचल प्रदेश, नंबर टू हिमाचल प्रदेश, नंबर थ्री मिजोरम। देखिए हमने अभी जो है बेसिकली मेघालय की बात की थी, तो मेघालय के अंदर हमने देखा था कि जो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है वो हमें देखने को मिल सकता है, है ना। लेकिन अगर आप देखोगे आ, यहाँ पर जो चीज़ें इन्होंने प्रोवाइड की हैं हमें वो क्या क्या है, पहला अरुणाचल, दूसरा हिमाचल प्रदेश है और तीसरा <clears throat> और तीसरा जो है वो मिजोरम हमें देखने को मिल रहा है, है ना। तो अगर हम यहाँ पर सबसे पहले हिमाचल की बात करें तो हिमाचल में जो बेसिक आपको चीज़ दिखाई देगी कि इतना ज़्यादा हमें देखने को नहीं मिलेगा कि वहाँ पर कुछ ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट दिखे, है ना। हिमाचल की अगर हम यहाँ पर बात करें तो अगर हम हिमाचल को यहाँ पर क्रॉस कर दें, अगर हम हिमाचल को यहाँ पर क्रॉस कर दें तो ऑब्वियसली आपको आंसर जो है सेकंड यहाँ पर गलत होने की वजह से या तो वन एंड थ्री या फिर वन ओनली यहाँ पर दिखाई देगा, क्योंकि आपको पता है जो नॉर्थ ईस्ट रीजन है वो एक अच्छे लेवल की रेनफॉल रिसीव करता है। दैट्स वाई हम बात करेंगे अरुणाचल और मिजोरम की। तो इसका आंसर जो है हमारे हिसाब से क्या होना चाहिए, according to us answer would be one and three only. ठीक है, जैसे हमने पीछे का कॉन्सेप्ट देखा उसी तरह से यहाँ पर पूछा जा रहा है। एवरग्रीन फॉरेस्ट तो वहीं पे होएगा ना जहां पर बहुत ज्यादा रेनफॉल हमें दिखाई दे रही है। ओके ऑलराइट, तो ये आई होप आपको ये जो चीज़ है वो समझ में आ गई होएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है 77 क्वेश्चन। 77 क्वेश्चन में उन्होंने पूछा है ऐसी कौन सी कंट्री है साउथ वेस्ट एशिया की जिसका जो माउथ है वो ओपन नहीं होता मेडिटेरेनियन सी में। ठीक है, सीरिया हो गया, जॉर्डन, लेबनान और इजराइल। अब ये आई होप आपको ये जो क्वेश्चन है वो इसका आंसर आप दे पाओगे। क्यों दे पाओगे? क्योंकि हमने कल जो मैप किया था इजराइल वाला, उसके अंदर मैंने आपको बताया था इजराइल का माउथ ओपन होता है, लेबनान का ओपन होता है, किसका ओपन होता है, ये चीज़ मैंने आपको फुल प्रूफ बताई थी। लेकिन उससे पहले जो है आपने सारी की सारी मेडिटेरेनियन जो कंट्रीज हैं वो याद रखनी है। देखिए मेडिटेरेनियन की जो कंट्रीज है उसमें आपको तीन पार्ट दिखाई देंगे। पहला जो पार्ट है एशियन पार्ट, दूसरा अफ्रीकन पार्ट और तीसरा जो पार्ट है वो कौन सा होएगा, यूरोपियन पार्ट। इसमें थोड़ा सा ये जो निमोनिक है आपने अगर याद रख लिया तो आपको पता चल जाएगा। एशियन पार्ट में आपने जो निमोनिक याद रखना है वो है सिलसे, है ना, सिलसे निमोनिक आपने याद रखना है। तो एस से आपको यहां पर दिखाई देगा Syria, this is Syria. Number two आपको इजराइल दिखाई देगा, दिस इज इजराइल. देन आपको लेबनान दिखाई देगा और देन आपको क्या दिखाई देगा यहां पर, सिप्रस जो है यहां पर दिखाई देगा। आई होप ये जो चीज आपको समझ में आ गई होगी एशियन पार्ट। नाउ अगर हम यहां पर बात करें और कौन सा जो है बेसिकली हमें यहां पर देखने को मिलेगा, तो ये जो जॉर्डन है आप देख पा रहे हो, जॉर्डन का जो माउथ है वो इजराइल के साथ में ओपन नहीं होता है ना, किसका, जॉर्डन का। हमने कल ही ये मैप देखा है। तो यहां पर ऑब्वियसली हमारा जो आंसर है वो क्या होना चाहिए, जॉर्डन। नॉट लिखा है तो हमारा आंसर जॉर्डन होना चाहिए। लेकिन और हम आगे देख लेते हैं। नंबर टू अफ्रीकन पार्ट में मेटल आपने याद रखना है, एक हो गया मोरक्को, देन हो गया इजिप्ट, है ना, मोरक्को हो गया और देन हमारे पास में क्या आ गया, इजिप्ट आ गया, फिर उसके बाद में ट्यूनीशिया आ गया, फिर हमारे पास में अल्जीरिया और देन आ गया Libya. This is African part जो कि मेडिटेरेनियन सी के साथ में अटैच होता है। देन अगर हम बात करें यूरोपियन पार्ट की तो ये सिलसे मेटल, ठीक है, यूरोपियन पार्ट में आपने ध्यान में रखना है निमोनिक बोस की सस्ती momo in Greece and France, ऐसा कुछ करके इन्होंने बनाया हुआ है। तो हम भी देख लेते हैं कि भाई कैसा इसका बन रहा है। बॉस से बनता है बॉस्निया, ठीक है, बॉस से यहाँ पर आपको दिखाई देगा Bosnia, this is Bosnia. Now Spain, Spain आपको दिखाई देगा, स्पेन इज here. Albania आपको दिखाई देगा, दिस इज एल्बेनिया। देन आपको दिखाई देगा सोल्वेनिया, ठीक है, ये है सोल्वेनिया। सोल्वेनिया के बाद में आपको दिखाई देगा टर्की, टर्की के बाद में आपको दिखाई देगा इटली, इटली के बाद में आपको दिखाई देगा मॉन्टेनेग्रो, ठीक है, मॉन्टेनेग्रो दिखाई देगा, this is Montenegro. Then Monaco, Monaco आपको दिखाई देगा यहाँ पर, एंड मोनाको के बाद में आपको यहाँ पर दिखाई देगा आफ्टर मोनाको ग्रीस दिखाई देगा, ग्रीस के बाद में फ्रांस, फ्रांस के बाद में क्रोएशिया। आई होप ये जो चीज़ आपको समझ में आ गई होएगी। एशियन पार्ट को सिल्सी, अफ्रीकन पार्ट मेटल, और यूरोपियन जो पार्ट है वो कौन सा है, बॉस की सस्ती मोमो इन ग्रीस एंड फ्रांस। लेकिन जो बड़ी नज़दीक, जैसे ग्रीस हमने लगा दिया हुआ है ना यहाँ पर, देन हमने देखा कि बेसिकली फ्रांस हमने लगा दिया, लेकिन जो बड़ी छोटी छोटी और कंट्रीज हैं जिसके बारे में आपको कभी भी कंफ्यूजन हो सकती है, जैसे कि मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर, आ, अगर आपने ध्यान में दिया होगा बुल्गारिया जो है वो नज़दीक है बुल्गारिया और रोमानिया, लेकिन ये बुल्गारिया और जो रोमानिया है वो ब्लैक सी को अटैच करता है, ना कि मेडिटेरेनियन सी को। तो रोमानिया और मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ बुल्गारिया, ये नॉट करके आपने लिख लेने, शायद इसी तरह से डायरेक्ट हमें क्वेश्चन वहां पर मिल जाए। आई होप आपको जो मेडिटेरेनियन सी की सराउंडिंग कंट्रीज है वो याद होगी होंगी। चलिए आगे देखते हैं एक और क्वेश्चन है, आई होप ये भी चीज आप जो है वो क्लियर कर पाओगे। In India which one of the following types of forest is a teak dominant tree species, है ना, in which one of the following types of forest is a teak dominant tree species. मतलब ये जो चीजें हैं यहाँ पर अगर हम देखें तो कौन सी ऐसी स्पीशीज है जहां पे हमें बेसिकली, uh, जो टीक है वो एक डोमिनेंट ट्री स्पीशीज देखने को मिलता है। अ, देखिए अगर आपके दिमाग में है तो पहला है ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट, दूसरा ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, तीसरा ट्रॉपिकल थॉर्न और टेम्परेट फॉरेस्ट विद ग्रासलैंड। देखिए टेम्परेट फॉरेस्ट विद ग्रासलैंड इन्होंने लिख दिया तो ये पहले ही वैसे ही गलत हम कर देंगे। थॉर्न स्क्रब फॉरेस्ट और थॉर्न स्क्रब फॉरेस्ट में टीक तो नहीं होती है। हमारा जो आंसर है वो 50-50 अगर हम देखें ए या बेसिकली बी आंसर हमें यहाँ पर देखने को मिलना चाहिए, लेकिन यहाँ पर रेन फॉरेस्ट में हीरा जी ये चीज़ नहीं होती, ये चीज़ आपको देखने को मिलती है ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट में। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। देखिए जो एक कॉन्सेप्ट हमने देखा बायोम्स का, उसके साथ में कितने ही क्वेश्चन एक ही पेपर में सॉल्व होते जा रहे हैं। आगे देखते हैं, अगला जो क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पर इन्होंने बोला जो हर एक दिन है, each day is more और less the same, morning is clear bright with a sea breeze, sun climbs high in the sky, heat mounts up, dark clouds form, rain comes with thunder and lightning, but rain is soon over. तो ये कौन सा रीजन है? जैसे हमने बात किया इक्वेटोरियल जो रीजन है रजे, उसमें फोर ओ क्लॉक हम रेनफॉल बोलते हैं, जो कि चार से पाँच बजे के बीच में रेनफॉल आ जाती है, क्योंकि सन है जो वो बहुत ही ज़्यादा ऊपर राइज कर जाता है, जिसकी वजह से जो गर्म basically because of the more temperature है ना, मोर टेम्परेचर की वजह से जो हवा है वो हल्की हो जाएगी, हल्की हवा ऊपर राइज करना स्टार्ट करती है, जिसकी वजह से यहाँ पर क्लाउड्स बनने स्टार्ट होते हैं और क्लाउड्स जो है चार से पाँच बजे के बीच में रेनफॉल कर देते हैं, लेकिन वो थोड़े टाइम के लिए होते हैं, बड़ी तेज रेनफॉल हमें देखने को मिलती है। यूजुअली हमें यहाँ पर जो क्लाउड है वो क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, तभी तो यहाँ पर क्या लिखा है, थंडर और लाइटनिंग। तो ये जो रीजन है राजी कौन सा होएगा, this is equatorial region. I hope ये भी चीज़ आपको याद रहेगी और समझ में आ गई होएगी। ओके, तो इस, इस तरह की जो रेनफॉल है इसको भी हम क्या बोलते हैं, इक्वेटोरियल रेनफॉल, राइट। तो इसके बारे में हमने सुन, देखा। तो अगली चीज़ के बारे में चलते हैं। Now the question is basically 88th question, consider the following countries: China, France, India, Israel, Pakistan. Which among the above are nuclear weapon states as recognized by the Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons, commonly known as Non-Nuclear Non-Proliferation Treaty? Now, ये जो बेसिकली uh, इन्होंने क्या पूछा है कि which among the above are nuclear weapon states, इन ऊपर वाली कंट्रीज में कौन सी स्टेट्स हैं जो uh, हमें दिखाई देती हैं कि न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स हैं on the uh, as recognized by the non-proliferation of the nuclear weapons commonly known as the nuclear proliferation treaty. इसमें चाइना, फ्रांस, इंडिया, इसराइल और पाकिस्तान का नाम है। तो हमने ध्यान देना है इसका आंसर क्या बन सकता है। देखिए अगर तो आपको ये पूरा का पूरा टॉपिक पता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पता तो आपने नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी के बारे में पढ़ना है, ठीक है। जो भी बच्चा पढ़ेगा नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी के बारे में, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में भी एनपीटी के बारे में थोड़ा सा बता दीजिएगा। नाउ मैं आपको इसका आंसर बता देता हूँ। इसका आंसर क्या है, चाइना और फ्रांस, ठीक है। और आप अगर इस चीज़ को डिटेल में पढ़ोगे तो आपको सारा का सारा जो सीन है वो क्लियर हो जाएगा। देखिए तो 2015 के पेपर में इतने ही Species के क्वेश्चन थे, या फिर हम रिवर्स की बात करें या फिर मैप बेस्ड क्वेश्चन थे, जिसको हम मैप बेस्ड प्लस आईआर के क्वेश्चन मान सकते हैं। तो I hope आपको ये जो चीज़ है वो क्लियर होगी होएगी, ठीक है। तो हम अगली वीडियो के साथ में कल फिर दोबारा से मिलेंगे, 2016 के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। I hope ये जो सीरीज़ है लर्न फ्रॉम UPSC, तो ये आपको पसंद आ रही होगी। अगर पसंद आ रही है तो आप इसको जो है वीडियो को लाइक करना और शेयर कर देना, साथ में भाई चैनल सब्सक्राइब कर देना अगर आप नए हो चैनल पे। Thank you so much, bye bye.